हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम यहाँ पे सीखेंगे Commission Brokerage and Discount का नेक्स्ट पार्ट। यहाँ पे आपको कुछ ऐसे टाइप के सम्स गिवन होंगे जहाँ पे आपको बोला होगा कि find the period of the bill और आपको पूछा होगा कि डिस्काउंटिंग डेट कब होगा। तो चलिए इसको प्रैक्टिकली बेसिस में हम समझते हैं और सीखते हैं। आप जैसे क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हो, a bill was drawn on fourteen April for rupees seven thousand and was discounted on 6 July at 5% per annum. The banker paid rupees 6,930 for the bill. So find the period of the bill. Clear? एक बार क्वेश्चन को फिर से हम समझ लेते हैं। यहाँ पे आपको गिवन है कि 14 अप्रैल को बिल ड्रॉन हुआ था और 7000 इसका फेस वैल्यू है। सेकेंड थिंग यहाँ पे बताया हुआ है कि बिल डिस्काउंटिंग हुआ यहाँ पे सिक्स जुलाई को और उस समय रेट दिया गया है आपको 5% का। Then banker paid किया गया है क्लास, यानी कि बैंकर की तरफ से पेड किया गया है 6930, यानी कि ये कैश वैल्यू कन्वर्ट करता है क्लास। और आपको यहाँ पे बोला है कि find the period of the bill. तो चलिए क्लास इसको हम प्रैक्टिकली बेसिस पे समझेंगे कि पीरियड ऑफ द बिल कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं हम। यहाँ पे आपको गिवन था इस सम के अंदर डेट ऑफ Bill Drawn और डेट ऑफ Bill Drawn कब हुआ है यहाँ पे 14 अप्रैल, और यहाँ पे date of bill discounting given है क्लास। बिल डिस्काउंटिंग जो है वो आपका यहाँ पे सिक्स जुलाई को गिवन है। Then next one यहाँ पे आपको गिवन है सम ड्यू, यानी कि फेस वैल्यूज को हम बोलते हैं रुपीज सेवन थाउजेंड एंड आफ्टर यहाँ पे आपको गिवन है cash value six thousand nine thirty and then यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है आपको five percent. That is mean class इस सम के अंदर हमें अब फाइंड आउट करना होगा नंबर ऑफ द डेज और पीरियड ऑफ द बिल। ये दो कॉन्सेप्ट यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना है। मेन जो क्वेश्चन है आपका पीरियड ऑफ द बिल ये है, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो चलिए इसका सोल्यूशन देख लेते हैं। तो हमें यहाँ पे गिवन है sum due, that is means face value और कैश वैल्यू गिवन है। तो फेस वैल्यू और कैश वैल्यू के बेस पे हम फाइंड आउट कर सकते हैं बीडी। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सीवी का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। CV equals to sum due minus बीडी यानी कि बैंकर Discount. कैश वैल्यू आपको गिवन है क्लास 6930, सम ड्यू यहाँ पे गिवन है आपको 7000 एंड माइनस बीडी आपको फाइंड आउट करना है। ओके, अब क्या हम क्या करेंगे क्लास 6930 को हम माइनस कर देंगे 7000 से, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा कितना, 70। तो दैट इज मीन्स यहाँ पे हम स्टेटमेंट देंगे therefore banker discount is rupees 70। Then अब हमें बैंकर Discount मिल गया है, हम बैंकर Discount का फॉर्मूला यूज़ करके एन की वैल्यू फर्स्ट वन हम फाइंड आउट करेंगे। चलिए बैंकर Discount का फॉर्मूला क्या होता है देखते हैं। यानी कि B D equals to S D into N into R upon hundred. S D की वैल्यू यहाँ पे गिवन है क्लास 7000, एन आपको फाइंड आउट करना है, आर दैट इज मीन 5%, और बी डी आपको यहाँ पे फाइंड आउट किया हुआ है 70 रुपीज़। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे क्लास, ठीक है, तो 70 into hundred that is mean 7000 equals to 7000 into N into 5। N को हम इस साइड लेके आ जाएंगे तो N equals to 7000 divide by 7000 into 5। Clear, 7000 7000 cancel, तो यहाँ पे बचेगा एन की वैल्यू वन अपॉन फाइव। तो दैट इज मीन्स हमें मिल गया एन अपॉन फाइव यानी कि एन की वैल्यू। करेंगे इसको नंबर ऑफ ईयर्स में कन्वर्ट कर देंगे, तो दैट इज मीन 365, ठीक है, ईयर्स में कन्वर्ट करने के लिए। तो एन इक्वल्स टू आंसर आएगा क्लास यहाँ पे 5 से डिवाइड कर देंगे हम, तो यहाँ पे 73 डेज ये एक्चुअल आ जाएगा यहाँ पे। अब हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे पीरियड ऑफ द बिल, तो यहाँ पे लिखेंगे to find legal due date 3 days counting from date of bill discounting, that is mean bill discounting आपका हुआ है क्लास सिक्स्थ जुलाई को, तब से आपको 73 डेज काउंट करना है, तो आपको क्या मिल जाएगा, लीगल ड्यू डेट मिल जाएगा। तो इसको हम टेबुलर फॉर्म में समझेंगे।
सेवेंटी थ्री डेज जाना है तो जुलाई के बाद से हम काउंट करेंगे। जुलाई सिक्स को आपको क्या होता है, यहाँ पे बिल डिस्काउंट होता है, तो जो आपके रिमेनिंग अभी बचा क्लास, ठीक है, जुलाई के बाद, जुलाई के बाद दैट इज मीन जुलाई थर्टी फर्स्ट का होता है, इसमें से सिक्स डेज माइनस कर दो तो बचेगा आपका यहाँ पे जुलाई ट्वेंटी फाइव। जुलाई के बाद हम आएंगे अगस्त, अगस्त होता है आपका थर्टी फर्स्ट, प्लस कर देंगे क्लास तो थर्टी वन प्लस ट्वेंटी फाइव, तो दैट इज मीन्स यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, और हमें चाहिए कितना, सेवेंटी थ्री डेज, तो फिफ्टी सिक्स दैट इज मीन अभी आपको कितना दिन बाकी है, सत्रह दिन और बाकी क्लास, तो यहाँ पे लिख देंगे सेवनटीन। अगस्त के बाद आएगा आपका सितंबर, अगस्त के बाद क्या आएगा आपका सितंबर, और यहाँ पे टोटल लिख देंगे, टोटल कितना हो गया सेवेंटी थ्री डेज, राइट। तो यहाँ पे अभी आपको क्या चाहिए, period of the bill, legal due date मिल गया है, तो therefore legal due date equal, legal due date कितना होगा आपका सेवनटीन सितंबर, राइट। और नॉमिनल अगर हम देखें, नॉमिनल ड्यू डेट इससे तीन दिन पहला होगा, यानी कि जो हम ग्रेस दे देते क्लास उसमें से तीन दिन माइनस कर दो तो दैट इज फोर्टीन सितंबर को यहाँ पे क्या होगा आपका बिल ड्यू होगा, यानी कि जो नॉमिनल ड्यू डेट होता है। देन अब हम फाइंड आउट करेंगे class period of the bill. अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, therefore period of the bill from fourteen April to fourteen September, right class. आपका जो बिल था वो ड्रॉन कब हुआ था आपका फोर्टीन अप्रैल को यहाँ पे ड्रॉन हुआ था। एंड देन अब हम क्या कर रहे हैं कि फोर्टीन सितंबर आपका नॉमिनल डेट जाएगा। अब हम इसके काउंट करेंगे कि टोटल कितना मंथ होता है, तो दैट इज मीन्स फोर्टीन अप्रैल से लेके फोर्टीन सितंबर, दैट इज मीन फाइव मंथ होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे फाइव मंथ और यहाँ पे स्टेटमेंट देंगे therefore period of the bill is five month. तो यहाँ पे आपका सम कंप्लीट होता है। यहाँ पे हमने क्या फाइंड आउट किया है कि बिल का जो टाइम होगा, यानी कि जब सामने वाला या ड्रॉवर जब बिल बनाता है तो सामने वाले को यानी कि ड्रॉवी को कितना टाइम देता है पेमेंट के लिए। तो ये हमने इस सम में इस वीडियो में कंप्लीट किया क्लास। तो चलिए और भी वीडियो देखते हैं हम इसके बारे में कि हम और कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं बिल ड्रॉन के बेसिस पे सम।